हार्दिक की नई टीम ने कर दी न्यूजीलैंड की धुलाई, क्या टी ट्वेंटी में अब नहीं दिखेंगे रोहित और विराट भाई?
विराट भाई जो आपने भाई लगाया ना, मैं वही सोच रहा मैंने कहा कोहली से राइम कैसे होगा ये?
हाँ। अरे भाई मतलब हम तो राइम कर ही देते हैं, लेकिन जो टी ट्वेंटी टीम है जिसमें अब Rohit Sharma और Virat Kohli काफी टाइम से दिखाई नहीं दे रहे हैं, अब नहीं वो रेस्ट है, पर क्या वो Team India के टी ट्वेंटी प्लान्स के लिए बेस्ट है, ये सवाल है।
रेस्ट है भाई, वो रेस्ट है। बार बार राइम कर देते हो। कौन सा खा के आते हो नाश्ते में? मतलब कौन सी किताबें हैं ऐसी डिक्शनरियां खा रहे हो, थेसोरस खा रहे हो, डायनासोरस बन रहे हो।
सर ये है हमारी, ये है हमारी सुपर पावर, <laughs> ये ये है हमारी सुपर पावर। पर मैं आपसे फिर भी ये बात पूछना चाहता हूं कि भैया क्या होना है Rohit Sharma और Virat Kohli का, क्योंकि Rohit Sharma और Virat Kohli को टीम मैनेजमेंट अभी तक ये कह रहा है कि भाई उनको रेस्ट दिया जा रहा है क्योंकि ये 50 ओवर वर्ल्ड कप वाला साल है, तो यहां पर 50 ओवर वर्ल्ड कप के लिए Rohit Sharma और Virat Kohli खेल रहे हैं, बॉर्डर गावस्कर ट्रॉफी के लिए यानी कि टेस्ट मैचेस के लिए वो दोनों खेल रहे हैं, लेकिन टी ट्वेंटी में लगातार उनको रेस्ट दिया जा रहा है।
चलिए अगले वर्ल्ड कप पे आने से पहले एक वर्ल्ड कप पहले आ जाते हैं, ये जो अभी ताजा ताजा हाल ही में गुजरा है।
हाँ। बिल्कुल।
तो इसके अंदर जब टीम सेलेक्ट हो रही थी, शायद हमने भी बीच में कुछ आधे ऐसे सवाल नुक्ते से लगा दिए थे बीच में, ठीक है ना, कि Virat Kohli क्यों है या Rohit Sharma क्यों है, इससे अच्छा तो एक फ्रेश टीम भेज दो, शायद 2007 वाला करिश्मा फिर से हो जाए।
हम्म। हाँ। हम्म। हम्म। बिल्कुल।
ये बहुत लोगों ने कहा था, शायद हमने भी कहा था। लेकिन Virat Kohli,
लेकिन ये सारी बात जब हमने करी थी, लेकिन एक मिनट, लेकिन जब ये हमने ये बात करी थी तो ये 2022 की बात है, 2022 के इन्हीं महीनों की बात है, फरवरी मार्च की हम बात कर रहे थे, क्योंकि लगातार ना Virat Kohli फॉर्म में दिखाई दे रहे थे और Rohit Sharma भी आईपीएल के बाद कंप्लीटली आउट ऑफ टच थे।
हाँ, हम्म, आईपीएल उनका पिछले कई बार से उनका जो है बड़े ही खराब तरीके से निकल रहा है Rohit Sharma का।
बिल्कुल बिल्कुल।
तो ये सारी बातें हमने कही थी। मैं आप मेरी बात पूरी नहीं होने देते ना, एक तो।
हाँ हाँ, नहीं नहीं, कोई लोग कहेंगे कि नहीं तुम तो बातों से पलट गए, तो मैंने कहा कि बता रहा हूं उनको।
नहीं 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 नहीं, मैं आ रहा हूं, मैं लॉजिक पे आ रहा हूं।
हाँ हाँ।
उसके बाद अचानक से एक होता है टूर्नामेंट जहां से हम फाइनल में तो नहीं पहुंच पाते, बट हमारी जितनी भी इज्जत बचानी थी, पाकिस्तान को हराना था, इन सब चीजों के अंदर एक बंदा वापस से रिजरेक्ट करता है, अपनी फॉर्म में आता है और तोड़ के जाता है ऑपोजिशन को, जिसका नाम है Virat Kohli.
हम्म। बिल्कुल। बिल्कुल।
Virat Kohli ने उस एक टूर्नामेंट में ये प्रूव कर दिया कि भैया मैं यहाँ पे फ्लूक से नहीं हूं, मैं यहाँ पे वो form is temporary class is permanent वाला जो है मेरे नाम पे पूरा फिट होता है।
हम्म। बिल्कुल।
Virat Kohli ने प्रूव कर दिया एशिया कप टी ट्वेंटी में भी और वर्ल्ड कप टी ट्वेंटी में भी कि उनके अंदर टी ट्वेंटी खेलने का पूरा पूरा मतलब पोटेंशियल है, अभी भी वो खत्म नहीं हुए हैं।
अब पोटेंशियल तो पोटेंशियल है, बड़े मैच का बड़ा खिलाड़ी अगर कोई आदमी है इस पूरी दुनिया में तो वो इस टाइम पर Virat Kohli है, क्योंकि चाहे भले ही उनकी फॉर्म कितनी भी खराब चल रही हो, लेकिन जब बड़े मैचेस आए एशिया कप के अगेंस्ट, मतलब जब पाकिस्तान के साथ मैच आए या फिर जब वर्ल्ड कप में हमने देखा, वर्ल्ड कप में तो मतलब पाकिस्तान आज भी उनको सपनों में याद आ रहे हैं यार, हारिस रऊफ आज भी कुछ भी उनसे पूछते लोग, उनसे उनका नाम पूछते हैं, वो कहते हैं कि यार Virat Kohli ने बड़ी मार लगाई यार।
यार नहीं, लेकिन पता क्या है दिक्कत, वो भूलना चाहते हैं, फिर उनके पास लेकिन इंटरव्यू वगैरह लेने लोग आ जाते हैं, लोग हालचाल पूछने आ जाते हैं, यार वो दो छक्के जो थे वो कैसे?
हाँ। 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 हाँ, वो कैसे थे?
अच्छा आगे से तो वो एक तो वो होता है ना नए नए वाले जर्नलिस्ट जो होते हैं, सर Virat Kohli ने आपको दो छक्के मारे, कैसा फील हो रहा है?
हाँ हाँ। हाँ, कैसा फील हो रहा है, कैसा लग रहा है आपको?
<laughs> अबे अबे कैसा फील होगा, कैसी बातें कर रहा है
भाई मतलब 18 बॉलों में 48 रन, मतलब जैसा इतना बड़ा टारगेट इतने हाई टेंस मैच में वहां पर Virat Kohli ने चेज करके दिखाया और Virat Kohli ने पूरे वर्ल्ड कप में दिखाया कि वो कितनी अच्छी फॉर्म में है या किस तरीके से वो फॉर्म में लौट रहे हैं।
मैमथ।
और उन्होंने ये भी दिखाया कि जब सारी की सारी टीम भरभरा कर गिरती है तो वहां पर Virat Kohli खड़े होते हैं। जहां पर पूरी की पूरी टीम जब जहां पर बाकी टीमों के खिलाड़ी नीचे पड़े होते हैं वहां पर दूसरे छोर पर Virat Kohli खड़े होते हैं।
लेकिन ये वो बात बिल्कुल सही है।
हम्म।
और यहाँ पे एक और बात जो सही थी वो ये थी, हम Rohit Sharma को भी सिमिलर रोल में एक्सपेक्ट करते रहे। Rohit Sharma भी वापस आएंगे, वापस आएंगे।
हम्म।
बाकी फॉर्मेट्स में उन्होंने फिर भी अपने थोड़े बहुत रंग दिखाए, वो आतिशबाजी थोड़ी बहुत दिखाई here and there.
बाकी फॉर्मेट क्या, सिर्फ वनडे में ही तो अभी तक दिखाया है यार।
मैं मेरा कहने का यही मतलब है कि T20 को छोड़ के आप दूसरे फॉर्मेट देखोगे, ओडीआई देखोगे, वहां पे फिर भी आपको थोड़े बहुत रंग में दिखेंगे।
हम्म।
लेकिन अगर आप वापस T20 की तरफ गौर करते हो, आपको Rohit Sharma उस तरीके से नहीं दिखते हैं।
हम्म। हाँ।
अब यहाँ पे अब वापस जब आते हैं अगले T20 world cup के लिए, क्या यहाँ पे क्या उनको बाहर करने की स्कीमें चल रही हैं कि अभी कुछ कुछ टूर्नामेंट करके बायलैटरल सीरीज इस साल बहुत ज्यादा नहीं होंगी T20 वाली, क्योंकि वर्ल्ड टेस्ट चैंपियनशिप है और ओडीआई वर्ल्ड कप है और ओडीआई एशिया कप है, सब चीजें हैं।
हम्म। वन वनडे का वर्ल्ड कप है। हम्म।
तो यहाँ पे यही बोल के उनको वर्कलोड मैनेजमेंट बोल के टीम से बाहर रखा जा रहा है छोटे इनकॉन्सिक्वेंशियल T20 tournament से।
अच्छा, मुझे एशिया कप के लिए एक बात कहनी है, बड़ा ही इच्छाधारी टूर्नामेंट है।
क्या
जैसे, जैसे ही टी जैसे ही T20 वर्ल्ड कप होता है उस साल ये T20 टूर्नामेंट बन जाता है, जिस साल वनडे का वर्ल्ड कप होता है उस साल ये वनडे वाला बन जाता है। मतलब एशिया कप से ज्यादा इच्छाधारी तो कोई नहीं भाई इसमें।
भाई एशिया कप का इच्छाधारी तो हिसाब वो हो जाता है कि बहुत लोग इच्छा कर रहे हैं, लोग वहां पे आए खेलने, तो वो पहले उनकी इच्छाएं पूरी हो जाएं, होएंगी नहीं होएंगी हम नहीं कह सकते, हमें पता नहीं है, लेकिन अब इच्छाएं तो है पड़ोसी मुल्क की।
हाँ। हाँ। हम्म। हाँ, हाँ। अच्छा, कई लोगों ने ये भी कहना शुरू कर दिया कि पाकिस्तान होस्ट कर रहा था, इंडिया तो कह रहा था कि न्यूट्रल वेन्यू पे करा लो।
हम्म करेक्ट,
अब पाकिस्तान के ही कई लोग ये कह रहे हैं कि आप उसे पाकिस्तान में मत कराओ, उसे इंडिया में करा लो, सो that जो पाकिस्तान के प्लेयर्स हैं उनको इंडियन पिचेस का पता तो चले कि वो कैसी खेलती है, बरसों से कोई मैच नहीं खेला।
हाँ, खे, खेलो दिमाग से।
<laughs> तो मतलब कई लोग ये कह रहे हैं, कई लोग ये कह रहे हैं कि भाई कुछ मैच बाकी जो देश हैं वो पाकिस्तान में खेल लें और इंडिया के सारे मैच दुबई में हो जाएं और जो फाइनल है वो भी दुबई में हो जाए, इस तरीके का एक सेटअप रखना चाहिए। पाकिस्तान वाले कह रहे हैं हमारे यहाँ खाने पीने के वांदे पड़े हैं <laughs> तो तुम्हें तुम्हें लग रहा है कि ये इतना लॉजिस्टिक हम मतलब हैंडल कर पाएंगे?
तो उनको यही तो चाहिए भाई, इंडिया जाएगा वहां खेलने के लिए, उनके यहाँ कम से कम पाकिस्तान सरकार नहीं, कम से कम पीसीबी जो है वही अर्न कर लेगा थोड़ा बहुत, कहीं से तो आए, जो आ रहा है आन दो, बिगेस्ट स्पॉन्सर्स इंडिया के साथ ही होते हैं।
हाँ। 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 नहीं तो वो तो खैर मैं मैं तो ये कह रहा हूँ कि पर मैं ये कह रहा हूँ कि अगर दुबई में भी वो एशिया कप हो जाता है और अगर पाकिस्तान उसका होस्ट रहता है, ऑफिशियल होस्ट पाकिस्तान ही रहता है, तो भी मोटा मोटा मोटी अर्निंग्स वहीं पर जा रही हैं।
हाँ हम्म तो अर्निंग्स हो जा रही है। अच्छा, तो फिर ये भी तो होता है, हमने जो पिछली बार देखा था एशिया कप होना था श्रीलंका श्रीलंका में, और वहां के आर्थिक हालात ठीक नहीं थे तो वो शिफ्ट करना पड़ा यूएई में, तो दुबई में हुआ।
हाँ। हाँ। बिल्कुल। हम्म हम्म।
बीच बीच में मैच के वो आता था श्रीलंका टूरिज्म, अब देखते हुए अच्छा लगता था।
हम्म। हम्म। हाँ।
अब अगर ऐसा कुछ होता है और वहां पे आता है पाकिस्तान टूरिज्म, है वो ब्लास्ट टिल you last.
हाँ, तो पाकिस्तान
तो मतलब मैं वो थोड़ा समझ सा नहीं पा रहा हूँ कि ये, खैर हम बहुत ज्यादा आगे चले जाते हैं।
हाँ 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 बिल्कुल बिल्कुल।
ये ना हमारा फेवरेट टॉपिक हो गया है।
हाँ।
कहने का ये मतलब था कि टी ट्वेंटी टूर्नामेंट में ये जो जिस तरीके से बाहर रखा जा रहा है वर्कलोड मैनेजमेंट बोल के, Virat Kohli और Rohit Sharma के लिए वो इस साल के लिए तो आप आप जस्टिफाई कर लोगे, अगले साल भी अगर रखा जाता है तो फिर ये समझ में आएगा कि इनको बाहर ही करने की जो है पूरी प्लानिंग और वही उसी फिराक में थी शायद बीसीसीआई।
हम्म। बिल्कुल। क्योंकि मुझे क्योंकि मुझे लगता है 2022 का जो वर्ल्ड कप था वहां पर Rohit Sharma अपनी जगह टीम में इसलिए बचा पाए क्योंकि वो कप्तान थे।
कप्तान थे,
Virat Kohli अपनी टीम में जगह इसलिए बचा पाए क्योंकि एशिया कप तक वो फॉर्म में आ गए थे और फिर उसके बाद वो किंग कोहली ने वर्ल्ड कप में भी अपनी वो लगातार वो चुंबेश्वरी जो फॉर्म थी वो लगातार उन्होंने कंटिन्यू करी।
किंग कोहली थे वो। हाथ साफ कर लेना, गीला हो गया।
ले, लेकिन Rohit Sharma जो पिछले इतने टाइम से सारे टी ट्वेंटीज में बिल्कुल बकवास खेल रहे हैं, बिल्कुल फॉर्म में नहीं है। पिछले साल तो 2022 के आईपीएल के 14 मैच में, मुंबई इंडियंस के 14 मैच में उन्होंने ओपनिंग करी, एक 50 तक नहीं बना पाए, बहुत ही खराब फॉर्म से गुजर रहे हैं। तो वो किस तरीके से जस्टिफाई करेंगे?
तो एक काम करते
क्या फिर से आईपीएल आएगा, फिर से अगर Rohit Sharma थोड़े बहुत रन बनाएंगे तो फिर ये लोग टीम में आ जाएंगे?
तो एक काम करते हैं, आप आप इससे पहले ये बोलो कि किस बेसिस पे बोल रहे हो, थोड़ा सा एक आपको अंदाजा दे देते हैं कि 2022 के अंदर टी ट्वेंटीज के अंदर टी ट्वेंटी इंटरनेशनल में Rohit Sharma साहब ने उनतीस मैच खेले, छह सौ छप्पन रन बनाए, हाईएस्ट बहत्तर का रहा, 24 का एवरेज, 134 का स्ट्राइक रेट, तीन फिफ्टीज।
हाँ। बिल्कुल। हम्म। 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 बिल्कुल, क्योंकि स्ट्राइक
तो इसे एक एवरेज ही परफॉर्मेंस कह पाएंगे, इससे ज्यादा और कुछ नहीं।
हम्म।
ना इसे एकदम बेहद सड़क पे पड़ी हुई परफॉर्मेंस कहेंगे, ना इसे बिल्कुल गगनचुंबी ऐसी परफॉर्मेंस कहेंगे, बिल्कुल वही एवरेज किस्म की एवरेज है।
हम्म। बिल्कुल। नहीं, बिल्कुल सही बात है। और अगर इस टाइम पर अगर आप देखा जाए इसको, मतलब एक कंपैरिजन उस तरीके से भी देखना चाहिए कि जब से Rohit Sharma को टीम में नहीं लिया गया है या रेस्ट दिया गया है, तब से जिस तरीके से Team India खेल रही है, इतने सारे टी ट्वेंटी बीच में उन्होंने वर्ल्ड कप के बाद अब तक खेल लिए हैं, तो उसमें shubman gill ने तो अपनी स्पॉट लगातार ये वाला जो सेंचुरी मारकर टी ट्वेंटी में shubman gill है अभी आपके पास ओपनर, अभी आपके पास Ishan Kishan है ओपनर, क्योंकि आप उनको बाकी फॉर्मेट में आप उनको जगह नहीं दे रहे हो।
हम्म। नहीं देखिए, हाँ हाँ।
केएल राहुल का मुझे पता नहीं कि केएल राहुल वाकई में रेस्ट पर हैं या फिर उनको रेस्ट एंड वो कर दिया गया है, मतलब रेस्ट करो ज़्यादा कर दिया गया है इस फॉर्मेट से।
रेस्ट करो ज्यादा,
तो अभी भी कुछ क्लैरिटी नहीं है इस चीज़ के ऊपर। लेकिन Rohit Sharma एज ओपनर आएंगे वापस और क्या वहां पर वो जगह बनती है वो तो मुझे समझ में नहीं आ रहा, लेकिन Virat Kohli की तो जगह बनती है। जो टीम अगर आप देखो, ये जो अगर नई जो Hardik Pandya की भी जो नई टी ट्वेंटी टीम है, इसमें भी सारे के सारे अगर डैशर्स हैं तो आपको एक जो बंदा चाहिए।
हम्म।
हाँ, shubman gill उसी फॉर्म में खेल रहा है, उसी तरीके से खेल रहा है जिस तरीके से एक यंग Virat Kohli खेला करता था, लेकिन अभी छह ही मैच खेले हैं shubman gill ने, एक सेंचुरी आई है तो उनका एवरेज बड़ा अच्छा हो गया है, लेकिन अगर उसके बाद दो तीन चार फेलियर भगवान ना करे अगर लगातार आए तो हम उनको भी फिर Ishan Kishan की तरह गिनने लगेंगे कि यार उन्होंने वो ना अपने मौके भुना नहीं पाए, वहां पर क्या दोबारा से जगह आएगी।
हम्म।
और let's face it, T twenty में तो Team India के पास ओपनर्स की भरमार है, हर आदमी ओपन कर सकता है टी ट्वेंटी में तो।
यार यहाँ तो टीम पूरी ऐसे बनी ऐसे रही है कि एक ओपनर नंबर एक पे, एक ओपनर नंबर दो पे, एक ओपनर नंबर तीन पे, एक नंबर चार पे।
बिल्कुल हाँ, नंबर तीन पर।
आप जितना नीचे जाते जाएंगे सारे बंदे ओपनर मतलब बनने के लायक हैं। और कभी कभी तो हालात भी ऐसे हो जाते हैं ना कि मतलब नंबर पांच का बैट्समैन, नंबर चार का बैट्समैन पहले दूसरे ओवर में आ रहा है, तो वो सारे ओपनर रखते हैं कि भाई सारे होने चाहिए।
बिल्कुल। हाँ। हाँ। नहीं तो Rohit Sharma अगर वापस आएंगे तो ये भी बड़ी अजीब सी बात हो जाएगी, क्योंकि अभी तक Hardik Pandya कप्तानी कर रहे हैं, काफी सारी सीरीज, काफी सारे टूर्नामेंट की वो कप्तानी कर चुके हैं वो टी ट्वेंटी में।
हम्म।
अब जब Rohit Sharma को वापस लेकर आओगे तो आप Hardik Pandya को कैसे हटाओगे? Rohit Sharma जो कि पिछले डेढ़ साल से कोई ट्रॉफी नहीं जिता पाए, याद रखिए ट्रॉफी ना जिताने की वजह से ही Virat Kohli की कप्तानी गई थी। तो अगर रोहित, हाँ मैं ये कह रहा हूं, लेकिन एक,
उनको तो बहुत कुछ बोला गया था ना, मतलब कि उस टाइम पे लग रहा था कि शास्त्री और Virat Kohli जो है ये मिलके कुछ अलग ही स्कीम चला रहे हैं, किसी की नहीं सुन रहे हैं, और फिर आपस में भसड़ हो गई थी।
हाँ। पर मैं कह रहा हूं एक, पर एक बड़ी चीज ये भी थी कि नहीं Rohit Sharma को कप्तान बनाओ, कम से कम टी ट्वेंटी में Rohit Sharma को कप्तान बनाओ। इस आदमी ने इतनी सारी आईपीएल ट्रॉफीज जिताई हैं, पांच आईपीएल ट्रॉफीज जिताई हैं।
पांच
लेकिन रोहित भाई जब से आए टीम में तब से Team India ने बायलेटरल, हाँ बायलेटरल सीरीज के अलावा कोई और सी ट्रॉफी नहीं जीती।
बुरा मान रहे थे वो पीछे फोटो में।
तो अब Hardik Pandya को आप कैसे हटा सकते हो? और Hardik Pandya की कप्तानी से कुछ भी कहिए, जितने भी यंगस्टर्स हैं उन्होंने अच्छा ही परफॉर्म किया है, जो जो कमियां हैं उसको थोड़ा थोड़ा सा ठीक किया जा सकता है। पर क्या आपको लगता है कि Rohit Sharma और Virat Kohli दोनों बड़े प्लेयर्स की क्या जगह बनती है टी ट्वेंटी टीम में? क्या जो नई टी ट्वेंटी टीम है आप उससे सेटिस्फाइड हो? Rahul Tripathi हैं, सूर्य कुमार यादव तो हैं ही, वॉशिंगटन सुंदर, इतने सारे के सारे ये जो नए खिलाड़ी हैं, खासतौर पर जो बैटिंग में लगातार नंबर एक से लेकर नंबर पांच छह तक shubman gill ने इतनी बढ़िया सेंचुरी मारी, क्या आपको लगता है कि इनमें से किसी को बिठाकर वापस से Virat Kohli और Rohit Sharma को टीम में लिया जाना चाहिए? 2024 में वर्ल्ड कप है, अमेरिका और वेस्ट इंडीज में होगा। वेस्ट इंडीज की पिच वैसे भी बहुत ज्यादा, मतलब वेस्ट इंडीज के साथ तो हमारा जो वेस्ट इंडीज में जब जब वर्ल्ड कप हुआ है हमारे लिए बहुत अच्छा नहीं गया है वो वर्ल्ड कप।
यार फिर एटलीस्ट ये उम्मीद लगा सकते हो अगर ये वाला हार गए तो अगला वाला तो जीत ही जाएंगे।
हाँ मतलब ये उम्मीद के नाम पर तो दुनिया कायम है, लेकिन मतलब आप, आप मुझे, हाँ पर आप मुझे बताइए कि क्या आपको लगता है कि Virat Kohli और Rohit Sharma दोनों की Team India में जगह बनती है?
सर लोग तो चूड़ा रो रखे हैं ना।
क्या सिर्फ Virat Kohli की बनती है, क्या सिर्फ Rohit Sharma की बनती है? जो भी हो आपका जवाब वो आप कमेंट बॉक्स में लिखकर बता सकते हैं आप।
Rohit Sharma के स्टैट्स आपको दे दिए थे छोटे से जाते जाते मैं विराट के भी आपको हल्के से स्टैट्स देता जाता हूं। 2022 में उनका क्या हिसाब रहा है टी ट्वेंटीज के अंदर 20 मैच खेले उन्होंने, सात सौ इक्यासी रन है, 55.7 का एवरेज है, हाईएस्ट स्कोर 122
जी। हम्म।
हम्म।
और स्ट्राइक रेट 138, एक हंड्रेड है, आठ फिफ्टी है।
बिल्कुल। हम्म। तो मतलब जिस 2022 जिस तरीके से Virat Kohli का टी ट्वेंटी में गया है, मेरे ख्याल से सूर्य कुमार यादव के अलावा कोई भी और प्लेयर नहीं है जो जरा सी भी Virat Kohli के स्टैट्स को टक्कर दे सके।
हम्म
और Virat Kohli का हाँ।
यार बट भाई अगर हम वर्ल्ड कप भी देखते हैं 2022 वाला, तो इन्हीं दो लोगों ने तो मतलब इज्जत बचाई है Team India की, और किसने बचाई है
हम्म। हाँ, सेमीफाइनल तक, सेमीफाइनल तक जो इज्जत, क्योंकि सेमीफाइनल में तो पूरी लुट गई ना भाई।
उसमें तो खैर वो तो इस हमाम में सब नंगे थे।
हाँ। <laughs> तो तो वहां पर तो पूरी लुट गई, लेकिन तब तक सेमीफाइनल तक जो खींचा गया वो तो आप Virat Kohli और सूर्य कुमार यादव के कंधों पर ही गए हैं। तो कैसे आप ये कह सकते हो कि जो वर्ल्ड कप डेढ़ साल के बाद ही है टी ट्वेंटी का वर्ल्ड कप, उसमें से आप Virat Kohli को ड्रॉप करना चाहते हो जस्ट because आपको लगता है कि Virat Kohli और Rohit Sharma एक साथ ही डील में आते हैं, या तो ये दोनों ही जाएंगे या फिर ये दोनों ही आएंगे। ऐसा क्यों नहीं हो सकता कि सिर्फ एक प्लेयर आप फॉर्म के नाम पर, कंसिस्टेंसी के नाम पर, और जो आदमी बढ़िया खेल रहा है उसको चुना जा सके?
एक सवाल आपके लिए भी और आप सारे लोगों के लिए, प्लीज नीचे कमेंट सेक्शन में बताना कि कितना इंपॉर्टेंट रहेगा इस बार Virat Kohli और Rohit Sharma के लिए आईपीएल।
हाँ। हम्म।
टी ट्वेंटी इंटरनेशनल मतलब टीम में अपनी जगह बनाने के लिए, बचाने के लिए क्या आईपीएल इस बार बहुत ही ज्यादा वो रहेगा भैया, इंपॉर्टेंट रहेगा कि वहां पे परफॉर्मेंस Rohit Sharma की आ नहीं रही है, Virat Kohli जिता नहीं पा रहे टीम को, और वैसे भी उनका पिछला आईपीएल को बहुत ज्यादा खास नहीं गया था, तो इस बार
भाई मेरा तो हाँ। बिल्कुल, मे, मे, मेरी तरफ से तो बिल्कुल साफ सुथरी चीज है इसमें कि अगर ये वाला आईपीएल में भी Rohit Sharma नहीं चलते तो Rohit Sharma का टी ट्वेंटी करियर खत्म हो चुका है।
हम्म।
बिल्कुल मैं दो टूक ये बात कह रहा हूं कि अगर Rohit Sharma इस आईपीएल में नहीं खेल पाएंगे तो Rohit Sharma को दोबारा मौका नहीं मिलेगा, because Rohit Sharma कुछ ऐड नहीं कर पाएंगे उस टी ट्वेंटी टीम में जो कि 2024 में वर्ल्ड कप खेलेगी। रही बात Virat Kohli की, उनके पास फिटनेस भी है, फॉर्म भी है, अगर जिस तरीके <laughs> और बाबा का आशीर्वाद भी है, और अगर ये सारी की सारी चीजें अगर ट्रांसलेट हो गई एक बढ़िया आईपीएल में, तो मुझे लगता है कि Virat Kohli को टी ट्वेंटी टीम से बाहर रख पाना किसी के लिए भी आसान नहीं होगा।
नीम करोली बाबा भी हैं,
मुझे लगता है सिलेक्टर्स को सिर फोड़कर ये डिसीजन लेना ही पड़ेगा कि भाई Rohit Sharma और Virat Kohli दो अलग-अलग लोग हैं, ये एक इकट्ठी डील नहीं है, ये हाँ, रख नहीं सकते।
इनको पैकेज डील में निकाल और वापस रख नहीं सकते हैं। और अपना हम जितना भी यहाँ पे बात करें, हमने बहुत बार ऐसी चीजें बोली हैं कि आईपीएल से आप इंटरनेशनल cricket के लिए मत सेलेक्ट करा करो, लेकिन फिलहाल सच्चाई यही है कि आईपीएल मैटर करता है और करता रहेगा बीसीसीआई के लिए और सिलेक्टर्स के लिए।
हम्म। बिल्कुल।
तो आप भी ये बताना कि भैया आईपीएल उनके लिए कितना इंपॉर्टेंट है, क्या Team India के लिए विराट और रोहित का ना होना एक ब्लेसिंग है या बून है, मतलब क्या और क्या होता है?
हम्म। डेविड बून नहीं, <laughs> मैं कह रहा हूं कि या तो मतलब Virat Kohli और Rohit Sharma इस टीम में नहीं है, तो ये इन नए लड़कों को जो मौका मिल रहा है और लंबा मौका मिल रहा है, ये क्या टीम के टी ट्वेंटी वर्ल्ड कप जिताने के लिए ज्यादा जरूरी है, या आपको लगता है कि एक अच्छी टीम के लिए एक बड़ा एक एक्सपीरियंस प्लेयर भी होना चाहिए?
अरे डेविड बून की बात नहीं,
यहां पर एक मैं बार-बार इसलिए कह रहा हूं क्योंकि मुझे लगता है कि इन दोनों में से एक ही आदमी की जगह बन सकती है टीम में।
बायस बोलते हैं फिर लोग।
अगर आप दोनों की जगह बनाओगे तो ये वाली टीम भी 2022 की टी ट्वेंटी वर्ल्ड कप की जैसी ही टीम दिखाई देगी, उसमें फिर से आप चहल को ले जाओगे और फिर नहीं खिलाओगे एक भी मैच।
ये तो देखिए किसी ना किसी के साथ होता ही है।
<laughs> ठीक है ना? हाँ हाँ, हर्षल पटेल टी ट्वेंटी स्पेशलिस्ट उस वर्ल्ड कप के बाद टी ट्वेंटी में कहीं नहीं दिखाई दे रहा हर्षल पटेल।
हर्षल पटेल भी गया था। <laughs>
तो मतलब हाँ, वो वो भी स्पेशलिस्ट थे।
वो तो डीके भी नहीं दिखाई दे रहे, स्पेशलिस्ट लेके गए।
तो भाई मतलब बहुत सारी चीजें होने वाली हैं, लेकिन क्या अभी के लिए ये Hardik Pandya की टी ट्वेंटी टीम आपको बढ़िया लग रही है बिना विराट और रोहित के? ये आपको कमेंट बॉक्स में लिखना है। बाकी आपके जो भी सवाल हैं, जो भी आपका फीडबैक है, वो आप कमेंट बॉक्स में लिखिए। आपके कमेंट्स पढ़ने में आता है बहुत ज्यादा मजा, और मतलब इस मजा, ये मजा हम सजा, हाँ।
कॉम्पिटिशन्स को फिर वो लगती है सजा, उनको लगता है ये यहाँ कैसे चले गए, हमारी दुकान पे कस्टमर कैसे कम हो गए।
<laughs> हाँ। <laughs> बिल्कुल, तो आप वो कमेंट्स करते रहिए, अपना प्यार देते रहिए। इतन मतलब इतना मतलब जो देखिए थोड़ा बहुत तो तीखा और थोड़ा सा चटनी वटनी सब चलता रहेगा, लेकिन थैंक यू सो मच हमारे को इतना प्यार देने के लिए।
हम फ्री का धनिया मिर्ची भी देते हैं।
अगर आपने अभी तक सिर्फ प्यार दिया है और सब्सक्राइब नहीं दिया तो वो भी देने का वक्त आ गया है। Uncut को सब्सक्राइब कर लीजिए सभी सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म्स पर, यूट्यूब, फेसबुक, इंस्टाग्राम पर हम हैं, आप हमें वहां पर आप प्यार दे सकते हैं।
घंटा।
और ये बजा दीजिए, बेल आइकन बजा दीजिए, जो अगर मतलब अगर आपके मन में भी आ रहा है कि नहीं करूंगा तो भी आप कर दीजिए, कर दो ना यार।
बेल आइकन, घंटा घंटा बेल आइकन वो भी बजा दीजिए।
मेरा नाम है चयन रस्तोगी और आप देख रहे हैं Uncut.
मैं हूं अभिषेक मनचंदा, Uncut.